जय हिंद दोस्तों, आर्मी की नई भर्ती आने वाली है और उसकी उम्र सीमा क्या रहेगी। आप सभी का सवाल होता है कि भाई मेरी डेट ऑफ बर्थ ये है, क्या मेरा फार्म जीडी में डल जाएगा? अगर जीडी में नहीं डलेगा तो कौन सी पोस्ट में डलेगा? आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा कि भाई आपकी जीडी की, ट्रेडमैन की, क्लर्क की और टेक्निकल की जो उम्र सीमा है वो क्या रहने वाली है। अब 2025 में भाई नई भर्ती आएगी तो क्या 21 ही उम्र रहेगी, साढ़े सत्रह से 21, या भाई 23 हो जाएगी? अब 23 होगी तो कौन सी पोस्ट में होगी, आप जानना चाहते हैं ना, तो इस वीडियो को पूरी देख लेना, आपको पता चल जाएगा। और जो मैं आज आपको बताऊंगा ना, ये हमारी न्यू age limit रहेगी। अब काफ़ी बच्चों को नहीं पता है कि भाई न्यू age limit क्या रहने वाली है, आपको पता चलेगा इस वीडियो में। और ये भी बताऊंगा, देखो आपका जो एग्जाम है ना 2025 की जो नई भर्ती होगी आर्मी की, उसका एग्जाम अप्रैल के महीने में होने वाला है। और मैं आपको डेट भी बताऊंगा और आप अपने एग्जाम को कैसे पास कर सकते हो। अभी से आप तैयारी करोगे तो मैं गारंटी दे रहा हूं कि भाई 101% आप अपने एग्जाम को पास कर सकते हो। वो मैं आपको बुक बताऊं या क्वेश्चन बताऊं वो तो आपको वीडियो में पता चलेगा, ठीक है। तो आप इस वीडियो को भाई बंधुओं तक शेयर कर देना, जो भाई नया जुड़ा चैनल के साथ जुड़ जाना। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। और देखो ये जो हमारी age limit है भाई, ये है हमारी 24 वाली, ठीक है। अभी इसमें जब आपने देखा होगा जीडी में, ट्रेडमैन में, क्लर्क और टेक्निकल और वुमेन मिलिट्री पुलिस में जो उम्र सीमा हमारी 1 अक्टूबर 2003 से 1 अप्रैल 2007 है। काफी बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई यही age limit रहेगी हमारी या चेंज हो जाएगी, तो भाई ये नहीं रहेगी, ये तो है एज का टॉप। age limit हमारी होती है भाई जैसे कि मान लो साढ़े सत्रह से इक्कीस साल, ठीक है। अब यहाँ पर आपको एक चीज और बता दूं, देखो जब हमारी 24 में भर्ती हुई थी तो वहां पर आपकी जो एज काउंट करी गई थी ना, वो करी गई थी साढ़े बीस साल से जो युवा कम है ना वो ही फार्म भर सकते हैं, ठीक है। अगर आपकी उम्र मान लो 20 साल 7 महीने 8 महीने 9 महीने ने तो आपका फार्म नहीं भरेगा, ठीक है। और यहाँ पर 17 साल का युवा भी फार्म भर सकता है, जिसकी उम्र ये लगा लो 17 साल प्लस हो चुकी है ना, तो उसका फार्म भर जाता है, ठीक है। अब मैं आपको नई age limit बता दूं तो देखो ये है हमारी नई age limit 2025 में जो भर्ती होगी, जिसका अब बहुत जल्दी नोटिफिकेशन आ जाएगा। मैं आपको जीडी का, ट्रेडमैन का, क्लर्क और टेक्निकल का बता रहा हूं, ठीक है। जैसे कि उम्र सीमा, age limit, age limit क्या है भाई, साढ़े सत्रह से इक्कीस साल, ठीक है। ये साढ़े सत्रह से इक्कीस साल आपकी जीडी, क्लर्क, ट्रेडमैन और टेक्निकल में रहने वाले। छूट किस में मिलेगी ये भी इस वीडियो में थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन करके बता दूंगा। अब एज का टॉप क्या है तो देखो जिनकी उम्र 1 अक्टूबर 2004 से 1 अप्रैल 2008 के बीच में है, ठीक है। इस बात का थोड़ा सा विशेष ध्यान रखना, इसके बीच की आपका अगर जन्म, ठीक है, डेट ऑफ बर्थ 1 अक्टूबर 2004 से 1 अप्रैल 2008 के बीच में, तो समझो आपका रजिस्ट्रेशन डल जाएगा, ठीक है, ओके हो जाएगा। क्या हो जाएगा, भाई ओके हो जाएगा, ठीक है। और देखो किसमें आपको रिलैक्सेशन देखने को मिल सकता है, कितने साल का भाई, दो साल का। तो भाई आपको ना टेक्निकल में हो सकता है कि भाई दो साल की राहत कर दे, क्योंकि यहाँ पर जब बंदे जो टेक्निकल की भर्ती देखते हैं ना तो भाई उनकी उम्र सीमा ऑलरेडी पहले से ही कोर्स उनका देखो आपको पता बारहवीं से टेक्निकल में फार्म भरते हैं, ठीक है। तो आ, कुछ बच्चों के पास आईटीआई डिप्लोमा भी होता है, तो उनके लिए भाई हो सकता है कि दो साल की छूट हो सकती है। अब यहाँ पर आपको बता देता हूँ भाई, देखो आपके लिए ना मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लेकर आ गया हूँ। अब जिन बच्चों ने इसे लिया है, जिन बच्चों ने 2024 में अपना फार्म भरा था और पेपर की तैयारी करी थी, तो भाई 101% ना उनका पेपर क्लियर हुआ था, मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ, क्योंकि भाई इसमें ना आपको इक्यासी सौ क्वेश्चन मिलेंगे, जिसमें प्रैक्टिस सेट रहेंगे पिचासी और तीस ओरिजिनल पेपर रहेंगे, और ये जितने भी आपको ना वो आर्मी प्रीवियस वाले क्वेश्चन मिलेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन मिलेंगे, आलतू फालतू नहीं मिलेंगे, जो आपके एग्जाम में आएंगे ना वही क्वेश्चन मिलेंगे। और ये जो क्वेश्चन है ना ये आपके ऑनलाइन एग्जाम वाले हैं 2016 से 23 के बीच में, ठीक है। और आपका जो एग्जाम है ना भाई वो 21 अप्रैल को होगा, ठीक है। किसको होगा, 21 अप्रैल से आपका ऑनलाइन एग्जाम शुरू हो जाएगा, ये डेट ध्यान रखना। और ये जो हमारा कोर्स है फाउंडेशन बैच है, अब जिस भाई को भी चाहिए एग्जाम की तैयारी करनी हो तो ये हमारा नंबर है नवासी पचास छिहत्तर तैंतीस इकतीस। डिस्प्ले पे जो आपको नीचे शो हो रहा है नवासी पचास छिहत्तर तैंतीस इकतीस। और सभी भाइयों से हाथ जोड़ के विनती करूंगा, जिस भाई को कोर्स लेना हो ना तो वही बच्चा मैसेज करे, अन्यथा कोई भी मैसेज मत करना। और ये व्हाट्सअप नंबर है, इस पे सिर्फ आपको ये स्क्रीनशॉट डाल देना है और मैसेज कर देना कि भाई हमें ये कोर्स चाहिए, ये आपको मिल जाएगा। और भाई गारंटी दे रहा हूँ, आप इसको पढ़ लेना, भले बीस दिन में पढ़ो या आप भाई से दस दिन में पढ़ो या एक महीने में पढ़ो, और गारंटी इतनी दे रहा हूँ कि भाई आप इसी कोर्स में से ना, इसी कोर्स में से ये लगा लो कम से कम भाई अस्सी से, ठीक है, अस्सी से कम से कम भाई पिचासी परसेंट अपना पेपर इसी में से कर लोगे, क्योंकि ये प्रीवियस वाले क्वेश्चन है जो आर्मी में रिपीटेड क्वेश्चन आते रहते हैं ना, वही क्वेश्चन और वही क्वेश्चन आपको मिलेंगे। जिस भाई को भी चाहिए तो इस नंबर पर मैसेज कर देना, आपको मिल जाएंगे, ठीक है। और बाकी मैं आपको एज का टॉप age limit बता चुका हूँ, एक अक्टूबर 2004 से एक अप्रैल 2008 के बीच में जिसकी भी डेट ऑफ बर्थ है तो भाई वही फार्म भर सकता है जीडी क्लर्क ट्रेडमैन टेक्निकल में। और टेक्निकल में उम्र सीमा बढ़ी नहीं है, और आर्मी वालों ने यानी कि सेना वालों ने डिमांड करी थी कि भाई हमें टेक्निकल में उम्र सीमा दो साल बढ़ानी है, साढ़े सत्रह से तेईस करनी है, अभी हुई नहीं है। अब जैसे जो भी फाइनल अपडेट आएगा आप तक बताएंगे अपडेट के माध्यम से, ठीक है। और ये हमारी पुरानी वाली थी और ये थी हमारी, इसमें लगा लो कि चौबीस के मुकाबले पच्चीस में एक साल बढ़ा दिए बस, और कुछ हुआ नहीं है, ठीक है। बाकी ये आप आज की वीडियो के माध्यम से जो भी था उम्र सीमा हमारी जीडी ट्रेडमैन क्लर्क टेक्निकल की ये होने वाली। आपके जितने भी डाउट हैं, सवाल हैं, इस वीडियो के माध्यम से क्लियर हो गए होंगे। आपकी डेट ऑफ बर्थ इसके बीच में है तो आप अपना फार्म भर सकते हैं। जय हिंद।